हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को जो आपके पास क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर एट है ट्रिग्नोमेट्री, इसका केस स्टडी क्वेश्चन कराऊंगी। आप लोगों को पता है कि ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें प्रूफ वाले क्वेश्चंस अक्सर आते हैं। वो क्वेश्चंस भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जितने भी हैं ना इस चैप्टर के वो भी कर रखे हैं। लिंक सबके नीचे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देखना। एनसीईआरटी से भी कर रखा है ये चैप्टर, प्लस सपोर्ट मटेरियल की बुक से भी कर रखा है हमने ये चैप्टर। अब बात आती है केस स्टडी की, तो पता है इस बार एग्जाम पैटर्न थोड़ा चेंज हो गया है, तो चांसेस है केस स्टडी के क्वेश्चंस आने के। और ट्रिगो का चैप्टर है तो थोड़ा लगता है कि शायद कहीं मुश्किल सा कोई केस स्टडी क्वेश्चन ना आ जाए, तो ऐसा करते हैं इस चैप्टर की तीन चार केस स्टडी अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं ताकि कोई क्वेश्चन आया तो हम उसे अटेम्प्ट कर सकें। ठीक है, तो चलिए आज एक केस स्टडी देखते हैं, नेक्स्ट क्लास में अपनी नेक्स्ट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, Children were playing a game by making some right angle triangles on a plain sheet of paper. They assume angles and their corresponding sides. They wanted to find all trigonometry ratios, so they took a right angle triangle with two of its side AC 13 centimeter and BC is five twelve centimeter and angle ABC is 90 degree. They are unable to find trigonometric ratio, so help them to do so. देखो कुछ बच्चे यहाँ ना गेम खेल रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, राइट एंगल ट्रायंगल बना लिया एक पेपर के ऊपर। अब वहाँ पर उन्होंने दो साइड्स तो निकाल ली हैं और एक एंगल निकाल लिया, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है तो 90 डिग्री तो होगा ही होगा, है ना। अब वो ना कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को नहीं निकाल पा रहे हैं, तो आपको उनकी हेल्प करनी है। सबसे पहली बात ना, हम ये थर्ड वाला जो साइड है उसको निकाल लेते हैं, उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो आपको पता है जब भी आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो आप उसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो। तो वो होता है हाइपोटेन्यूज का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ठीक है, अब 90 के सामने वाला तो ये हो जाएगा 13 का स्क्वायर, ये रहा। अब यहाँ पर साइन ए निकालना है, तो मैंने क्या किया, ए वाला अपना थीटा मान लिया, तो थीटा के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, ये याद रखना। तो ये हो जाएगा 169 is equals to 144 plus का बी स्क्वायर। मैं अकॉर्डिंग टू ए निकाल रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। 169 minus 144 is equals to B square, 25 बचा यहाँ पर is equal to B square, तो बी की वैल्यू यहाँ पर आ गई मेरे पास 5। चलो ये निकल गया। अब फाइंड करते हैं, हमें फर्स्ट वाले पार्ट में साइन ए फाइंड करना है। तो जब भी ट्रिग्नोमेट्री आए ना, हमेशा पेज के साइड में लिख लो पहले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इसको लिखना मत भूलना। अगर इसे नहीं लिखोगे ना तो ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे। ये लिखने से बहुत आसान हो जाएगा। अब आपको पता है ये साइन होता है, ये कॉस और ये टेन। तो साइन ए आपको क्या रिलेशन बताता है, वो बताता है पी अपॉन एच का। तो पी आपके पास क्या है, हमेशा थीटा, ए की बात हो रही है ना, तो ये थीटा है, इसके सामने वाला पी होता है 12, एच कभी भी चेंज नहीं होता, वो हमेशा 90 के सामने वाला ही होता है, तो 13। तो यही आपका आंसर, ए आपका आंसर। क्लियर।
नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर हम देखें यहाँ तो इसमें आपको क्या बताना है, देखो वैल्यू ऑफ साइन सी बतानी है अब। तो अब ये आपका थीटा है, तो ये आपने फाइव निकाला था ना, तो ये थीटा है, तो अब आपका परपेंडिकुलर ये हो जाएगा और बेस ये हो जाएगा, बस यही चीज़ें ध्यान रखनी है। तो साइन सी रिलेशन अभी भी वो पी अपॉन एच ही बता रहा है, पर अब जो पी की वैल्यू है वो फाइव हो गई और एच की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होती है, तो अब आ जाएगा फाइव अपॉन थर्टीन। बच्चे इसी में ही कंफ्यूज हो जाता है, ए ले या सी ले तो कैसे थीटा कहाँ जाएगा, पी कौन सा है बी कौन सा है, तो थीटा के सामने वाला हमेशा पी होता है, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड वाला देखें, using the above data the value of tan C, तो क्या था, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो टेन ये है हमारे पास, तो टेन सी मुझे बताता है पी अपॉन में बी। अब सी है, यहाँ है थीटा, तो इसका मतलब पी ये होगा थीटा के सामने वाला और बी ये होगा, ठीक है ना। तो वो हमने फाइव निकाला था और बी हमारे पास ट्वेल्व है, तो फाइव अपॉन में ट्वेल्व आपका आंसर, it means D आपका आंसर आएगा। सिर्फ इन चीज़ों का ध्यान रखना है, एक ही बात कर रहा है बी की या सी की, ठीक है। नेक्स्ट में आपसे कह रहा है using the above data the value of cos A, again एक बार और लिख लेते हैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो बी अपॉन में एच है हमारे पास, कॉस ए है लेकिन यहाँ पर, तो अब ए से देखना है बी, तो अब ये मेरा थीटा है, तो इसके सामने वाला पी बन जाएगा और ये मेरा बी बनेगा, तो बेस मेरे पास कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, क्योंकि मैंने फाइव निकाला था। एच कितना आ गया थर्टीन, तो इसका आंसर अब आ जाएगा आपके पास सी, फाइव अपॉन थर्टीन। क्लियर है। नेक्स्ट में आपसे क्या कह रहा है, using the above data the value of, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है किसकी, टेन ए प्लस का साइन ए है और अपॉन में क्या है आपके पास, टेन ए माइनस का साइन ए है। तो देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले ये है, ठीक है। तो टेन ए आपको बताता है पी अपॉन बी का रिलेशन और साइन ए आपको बताता है पी अपॉन एच का relation. Again P upon B minus का पी अपॉन एच हो जाएगा। अब ए से देखना है तो आपके पास पी होगा और बी होगा। चलो वैल्यूज़ को पुट करते हैं। तो पी आपके पास कितना है यहाँ पर ट्वेल्व और बी आपके पास कितना है फाइव। पी आपके पास है ट्वेल्व, एच आपके पास है थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा twelve upon five minus twelve upon thirteen. अब अगर आप ध्यान से देखें तो इनके बेस सेम नहीं है तो आप इनको प्लस माइनस नहीं कर सकते, तो पहले आपको इनके बेस चेंज करने पड़ेंगे, यहाँ पर करने पड़ेंगे ना। तो अब क्या करते हैं, यहाँ पर ट्वेल्व अपॉन फाइव है ना, इसमें मैंने थर्टीन से इंटू कर दिया और इस वाले ट्वेल्व में मैंने क्या किया, यहाँ पर फाइव से इंटू कर दिया और अपॉन में मैंने यहाँ लिख दिया है फाइव इंटू में थर्टीन, ठीक है। अब ये जब ऊपर नीचे से ऊपर जाएगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो फाइव इंटू थर्टीन तो ऐसे ही रह जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा ट्वेल्व इंटू में थर्टीन माइनस ट्वेल्व इंटू में फाइव, बेस सेम करके डायरेक्ट ऊपर ले आई, क्योंकि case study questions में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लेना, पूरा नहीं सॉल्व करना, आपको ऑप्शन पे टिक लगाना है मेन। तो ये अगर आप देखें ये तो आपस में कट ही हो गया, मल्टीप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी।
अब ट्वेल्व इंटू में थर्टीन अगर मैं देखूँ तो वो होता है मेरे पास वन फिफ्टी सिक्स, और ट्वेल्व इंटू में फाइव में अगर मैं देखूँ तो वो होता है मेरे पास सिक्सटी। अगेन यहाँ पर भी यही आ जाएगा, ठीक है ना। अब वन फिफ्टी सिक्स में अगर मैं सिक्सटी को प्लस करती हूँ तो आ जाएगा मेरे पास, यहाँ लिख रही हूँ मैं टू वन सिक्स, और वन फिफ्टी सिक्स में सिक्सटी को माइनस करती हूँ तो हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। अब आपको ये देखना है कि ये किससे कट हो रहे हैं, क्योंकि आपको ये कट तो करने पड़ेंगे, ठीक है। तो 96 जो है वो 24 की टेबल में तो आता है, अगर मैं ये देखूँ तो ये भी आता है, तो ये 9 पे आता है और ये 4 पे आता है, तो आपका आंसर आ गया इसका ए, नाइन बाय फोर। क्लियर है? तो उन्होंने देखा आपने कि कैसे केस स्टडी में ही एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करने वाला भी दे दिया पूरा। तो सिर्फ ये याद रखो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। और जितने शॉर्टकट ट्रिक से कर सकते हो उन ट्रिक से करो। इसकी एक फॉर्मूलेज याद करने की शॉर्ट ट्रिक भी बना रखी है, उसकी लिंक भी दे दूंगी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में, वो भी आप देख लीजिएगा एक बारी। इन फाइव क्वेश्चंस में कहीं भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज एक केस स्टडी की है, आगे की क्लासेस में और भी केस स्टडीज़ करेंगे हम, ठीक है। कहीं भी दिक्कत हो कमेंट करके पूछ लेना, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.